इस वीडियो में हम आपको FOREARMS workout के लिए पांच बेहतरीन एक्सरसाइजेज बताने जा रहे हैं, जिनसे आपके FOREARMS बहुत ही तेजी के साथ मस्कुलर और चौड़े बन जाएंगे। फ्रेंड्स, आपको अपने FOREARMS को बनाना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आप कोई भी एक्सरसाइज करते हो जैसे पुशअप्स या पुलअप्स आप करते हो, लेकिन अगर आपके FOREARMS के मसल्स स्ट्रांग नहीं हैं तो आप किसी भी एक्सरसाइज को अच्छे से नहीं कर सकते। अगर आप पुशअप्स नहीं लगा पाते या पुलअप्स नहीं लगा पाते हो तो इसकी एक बड़ी वजह आपके FOREARMS की मसल्स का कमजोर होना भी होता है। इसके अलावा FOREARMS आपकी वो मसल्स होती हैं जो कि टी शर्ट में या शर्ट फोल्ड करने पर सबसे ज्यादा दिखाई देती हैं और इनकी वजह से ही आपकी बॉडी की बाकी मस्कुलरिटी का भी पता चल पाता है और आपकी बॉडी को एक जबरदस्त अट्रैक्टिव लुक भी मिलता है। तो पांच एक्सरसाइजेज आपको यहाँ पर हम बताने जा रहे हैं जिनको आप अपने घर से ही आसानी से परफॉर्म कर सकते हैं। तो एक्सरसाइज नंबर वन जानने से पहले friends, fitness related detailed information पर बनी वीडियोस के लिए आप इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लें। एक्सरसाइज नंबर वन है वन आर्म हैंगिंग एक्सरसाइज। इस एक्सरसाइज में आप अपने सिर्फ एक हाथ पर लटक कर इसे परफॉर्म करते हैं, जिससे कि आपकी पूरी बॉडी का वेट और प्रेशर आपके सिर्फ एक हाथ पर आ जाता है। फ्रेंड्स, कलाइयों पर और हाथ की उंगलियों पर प्रेशर डालकर जिस एक्सरसाइज को परफॉर्म किया जाता है उसमें आपके FOREARMS स्ट्रॉन्ग बनते हैं और ट्रेन होते हैं। इस एक्सरसाइज में आपकी पूरी बॉडी का जो वेट होता है उसका सबसे ज्यादा प्रेशर आपके FOREARMS मसल्स पर ही आता है। तो जितनी देर आप इसमें इस तरह से लटक कर रह सकें आपको लटके रहना है, पर कम से कम आपको पैंतीस से चालीस सेकंड तक लटके रहना है और हर एक सेट में एक मिनट का रेस्ट लेकर आपको तीन सेट इसके लेने हैं। नंबर दो पर आपको रिस्ट रोलर एक्सटेंशन एक्सरसाइज को करना है। ये एक्सरसाइज आपके FOREARMS के लिए one of the best exercise मानी जाती है, इसीलिए ज्यादातर FOREARMS workout में इसे शामिल भी किया जाता है। इसके लिए आपको कोई पाइप या डंडा लेकर उसमें कोई रस्सी बांधकर उसमें भारी वेट लटकाकर इसे इस तरह से परफॉर्म करना होता है, या फिर आप ऑनलाइन भी रेडीमेड इस तरह का ये इक्विपमेंट खरीद सकते हैं। इसकी लिंक आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। इसे परफॉर्म करने के लिए आपको बस इस इक्विपमेंट में वेट को लटकाकर अपनी कलाइयों से इस तरह से घुमाकर ऊपर तक लाना होता है। इसे करने से आपके FOREARMS की वो मसल्स इंगेज होती हैं जो कि नॉर्मल एक्सरसाइज में ज्यादा इंगेज नहीं हो पाती हैं। इसकी वजह से ही आपके FOREARMS इसे करने से काफी ज्यादा अच्छे से ट्रेन हो पाते हैं। इस एक्सरसाइज के आपको दो दो मिनट के तीन सेट लेने हैं और हर एक सेट के बाद में एक मिनट का रेस्ट आपको लेना है। फ्रेंड्स, अगर आपको अच्छे से समझ आ रहा है तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। नंबर तीन, रिस्ट कर्ल एक्सरसाइज। इसे करने के लिए अगर आप जिम में एक्सरसाइज करते हैं तो कोई भी बार लें और अगर घर पर एक्सरसाइज करते हैं तो आप लकड़ी या पाइप में वेट को बांधकर और फिर बार या डंडे को हाथों में पकड़कर इस तरह से कलाइयों के सहारे ऊपर नीचे कर सकते हैं। इस एक्सरसाइज से FOREARMS में काफी तेजी से पंप आता है और काफी अट्रैक्टिव FOREARMS आपके बन पाते हैं।
इस एक्सरसाइज के तीन सेट आपको लगाने हैं और हर एक सेट में आपको बीस से पच्चीस रेप्स निकालने हैं। एक्सरसाइज नंबर चार, रिवर्स रिस्ट कर्ल। फ्रेंड्स, ये एक्सरसाइज रिस्ट कर्ल जैसी ही एक्सरसाइज है, बस इस एक्सरसाइज में आपको बार या डंडे को रिवर्स ग्रिप में पकड़ना है, फिर रिवर्स ग्रिप में पकड़कर आपको अपनी कलाइयों से इस तरह से ऊपर नीचे करके इसे परफॉर्म करना है। इस एक्सरसाइज के भी आपको तीन सेट लगाने हैं, जिसमें हर सेट में आपको बीस से पच्चीस रेप्स निकालने हैं। एक्सरसाइज नंबर पांच, हैंड ग्रिपर। FOREARMS का साइज बढ़ाने के लिए आप इस हैंड ग्रिपर का यूज जरूर करें। आप इसे किसी स्पोर्ट्स की दुकान से या फिर ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। इसे आपको पहले इस तरह से एक हाथ से करना है और फिर दूसरे हाथ से आपको करना है। इस एक्सरसाइज के भी आपको तीन सेट लगाने हैं और ज्यादा से ज्यादा रेप्स निकालने की कोशिश करनी है। यह एक्सरसाइज आपके FOREARMS को चौड़ा करने के लिए बहुत इफेक्टिव एक्सरसाइज मानी जाती है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह की और वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और चैनल पर पहले से मौजूद बाकी वीडियोस भी जाकर देख सकते हैं। Bye friends, take care.